गुड मॉर्निंग एवरीवन आज का आपका सब्जेक्ट है हिंदी और हिंदी में आपका सेकंड स्टैंडर्ड का जो यहाँ पे टेक्स्ट बुक दिखाया गया है, वो है हिंदी प्रवेशिका नूतन अभिनव हिंदी प्राइमर पार्ट टू। ठीक है? आपको इस टेक्स्ट बुक में और इसमें जितने लेसन्स है, वो सारे व्यंजन के शुरुआत से ही हो जाएँगे। ठीक है? तो मैं आपको पहले हम second part Hindi text book में से हमारे यूनिट स्टार्ट करें, इससे पहले थोड़ा बहुत हम रिवीजन भी कर लेते हैं, ठीक है? रिवीजन में मैं आपको करवाऊंगी पहले व्यंजन व्यंजन को वापस हम एक बार पढ़ के कैसे प्रोनाउंसिएशन करते हैं देख लेते हैं, कैसे पढ़े जाते हैं देख लेते हैं। फिर बाद में हमने फ़र्स्ट स्टैंडर्ड में क्या क्या किया था थोड़ा बहुत वो भी पढ़ाई कर लेते हैं, ठीक है? ओके। क से कमल, ख से खरगोश, ग से गमला, घ से घड़ी, ड से ड के साथ यहाँ पे एक स्क्वायर, एक सर्कल देते हैं ना, हम सर्कल में लिखते हैं, ये एक छोटा सा बिंदु दिया हुआ है जिसको बोलते हैं ड ढम, जैसे अंग, जैसे गंगा, ओके? सो इसको ढम बोलते हैं, जैसे अ को और ग को अर्ध में लिखते हैं अंग, ऐसे। च से चम्मच, छ से छतरी, ज से जग, झ से झंडा। ये जो है शब्द, इसको हम किसी चीज़ के साथ मिलाकर लिखना हो या ऊपर कोई दीर्घ में लिखना हो तो इसका उपयोग होता है। इसलिए इसको हम बाद में अच्छी तरह वर्ड्स में या फिर शब्दों में देखेंगे, ठीक है? ट से टमाटर, ट ठ से ठेला, ड से डफली, ढ से ढोलक। अणा अणा किसी चीज़ में उपयोग नहीं की जाती है, लेकिन किसी किसी में जैसे बाण, ये लेटर, ये शब्द जो है ये कभी ही यूज़ होती है, उपयोग होता है, ठीक है। त से तरबूज, थ से थर्मस, द से दावत, ध से धनुष, न से नल, प से पतंग, फ से फल, मीठे मीठे फल, ब से बतख, भ से भालू, म से मछली, य से यज्ञ, र से रस्सी, ल से लट्टू, व से वीणा, श से शंख, ष से षटकोण, स से सूरज, ह से हाथी, क्ष से क्षत्रिय। और त्र से त्रिशूल, ज्ञ से ज्ञानी।
ओके बच्चों, तो आज हम पहले थोड़ा बहुत रिवीजन कर लेते हैं। आपके लिए मैंने एक वर्कशीट बनाया है हिंदी सब्जेक्ट में, ठीक है, ताकि आप सेकंड स्टैंडर्ड में इजीली वापस एक बार पढ़ाई कर सकते हो, ठीक है। तो फर्स्ट आपका वर्णों को जोड़कर, वर्णों को जोड़कर शब्द लिखिए, ठीक है। तो इसमें क्या है, आपको दो दो अलग अलग लेटर्स दिए होंगे और उसमें आपको दोनों को यहाँ पे प्लस दिया है। प्लस यानी ऐड करना होता है ना? तो ज ज प्लस ल यानी इन दोनों को जोड़ना है आपको। तो क्या आएगा? ज, ल, ठीक है? तो ऐसे ही इसमें न प्लस ब यानी न, भ, नब, ठीक है? जैसे आपको ये वर्ड्स दिए होंगे, दो अलग अलग वर्ड्स और आपको उसको साथ में जोड़कर यहाँ पे लिखना है। तो क प्लस न, क, ण, फिर बाद में आएगा प प्लस ल प्लस क, यहाँ पे थ्री लेटर्स दिए हुए प प्लस ल प्लस क यानी पलक। फिर बाद में क प्लस प प्लस ट, क्या आएगा? कपट। ठीक है, इस तरह से आपको ऐसे आपको लेटर्स दिए होंगे। आपने ये किया हुआ होगा ना फ़र्स्ट स्टैंडर्ड में, जैसे ज ल, इसको आपको जोड़कर लिखना है। ऐसे वाले शब्द आपको सिखाए हुए हैं। ठीक है, इसके बाद आएगा चित्र पहचान कर उपयुक्त वर्ण लिखिए। ठीक है, चित्र पहचान कर उपयुक्त वर्ण लिखिए, यानी क्या है, यहाँ पे चित्र दिया हुआ है। ठीक है, यहाँ पे ये चित्र दिया हुआ है ना, उसको आपको यहाँ पे एक शब्द दी, एक लेटर दिया हुआ होगा और एक फिल इन द ब्लैंक, यहाँ पे एक खाली जगह दी होगी। तो आपको उसको चित्र देखकर उस लेटर में क्या ऐड करना है, जोड़ना है, उसको लिखना है। जैसे न दिया हुआ होगा, दूसरी कोई भी जहाँ पे पिक्चर दी होगी वहाँ पे चित्र दी होगी, उसका नाम लिखना है। जैसे ये नल है तो क्या लिखेंगे हम, न दिया था और ला फिल इन द ब्लैंक्स, तो न ल। ठीक है, ऐसे इसी तरह ये चीज़ मटर, मटर का चित्र दिया हुआ है, लेकिन आपको यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक खाली missing letters, meeting missing letter आपको यहाँ पे लिखना है। तो जैसे म dash fill in the blank र, तो क्या आएगा, मटर। तो आपको इस तरह से fill in the missing letters लिखना है। ठीक है, जैसे जग, तो ज नहीं दिया था और ग दिया था, तो आपको क्या लिखना है, ज ग। ठीक है, ऐसे मिसिंग लेटर्स आपको फिलअप करने हैं। इसी तरह म, ये मछली है, ठीक है, तो मछली को कैसे लिखते हैं, म च, ली, मछली, ऐसे मिसिंग लेटर आपको फिलअप करना है, ठीक है? तो ये हो गया आपका चित्र पहचान कर उसका उपयुक्त वर्ण लिखिए। तो आपने पहले ये पढ़ा, पढ़ के आपने पढ़ाई की थी ना इसके बारे में? ओके। अब ये आएगा आपका उदाहरण के अनुसार ये मात्रा ये मात्रा दी हुई है, ऐसे टी जैसा मात्रा, यानी ऐसे स्टैंडिंग लाइन एंड ऊपर स्टैंडिंग लाइन एंड ऊपर स्लीपिंग लाइन, ठीक है? तो क्या दिया हुआ है? ये मात्रा दी हुई है। तो उदाहरण के अनुसार मात, इस मात्रा का प्रयोग कीजिए, ठीक है? इसके, ये मात्रा का प्रयोग करके यहाँ पे आपको लिखना है। जैसे एग्जाम्पल दिया है, ज, ल, ये शब्द दिए, दिया होगा और आपको मात्रा का, ये मात्रा का यहाँ पे इस शब्द में यूज़ करना है। जैसे ज, ल तो आएगा जा, पहले पहले शब्द में मात्रा ऐड करेंगे, फिर बाद में जाल, फिर इसको इसी के साथ ये सेकंड वर्ड में, सेकंड लेटर में वापस मात्रा यूज़ करेंगे। तो जाला यानी पहले मात्रा, पहले लेटर में ये मात्रा यूज़ करना है, फिर बाद में सेकंड में ये मात्रा, ठीक है। तो जाल यानी जाला, ठीक है, सेम टू सेम ऐसे ही दूसरा शब्द कल दिया हुआ है। तो पहले क्या करेंगे, पहले शब्द में मात्रा को यूज़ करते हैं, काल, फिर बाद में दूसरे लेटर को भी मात्रा यूज़ करते तो क्या आया, काला, ठीक है। इसी तरह थर्ड वन में है तर, तो तर में हम पहले पहले वाले में मात्रा यूज़ करेंगे, जैसे ता र, फिर बाद में सेकंड लेटर में वापस मात्रा यूज़ करेंगे, ता रा, ठीक है। ऐसे ही फोर्थ वन में म ल, आप देख रहे हो ना यहाँ पे म ल, मल में पहले म से मात्रा यूज़ किया है, फिर बाद में उसमें वापस माल हुआ, फिर बाद में इसके साथ वापस सेकंड लेटर में ये मात्रा यूज़ किया तो माला हुआ, ठीक है। इस तरह से आपको उदाहरण के अनुसार ये उदाहरण दिया हुआ है, मात्रा का उदाहरण दिया हुआ है, उसका अनुसार आपको शब्द पूरे मात्रा के यूज़ करके यहाँ पे फिल इन the blanks में फिलअप करने हैं, ठीक है। फिर बाद में आएंगे खाली स्थान भरो, खाली स्थान भरो यानी यहाँ पे आपको पहले खाली जगह दी होगी, फिल इन the blanks दिया होगा यहाँ पे, फिर बाद में उसके बाद आपको दूसरे अक्षर दिए होंगे और दूसरे लेटर्स दिए होंगे। आपको उस फिल इन द ब्लैंक्स को इसमें से ये ऑप्शन दिया होगा, उस ऑप्शन से आपको ये शब्द चुनकर यहाँ पे शब्द बनाना है, ठीक है। यहाँ से लेटर चुनकर आपको यहाँ पे शब्द बना है। जैसे खाली जगह र क स, तो यहाँ पे ये कौन सा वर्ड बनेगा? सर्कस। यहाँ से हमने ये वर्ड उठा के यहाँ पे ऐड किया, यहाँ पे हमने मिलाया तो क्या हुआ? सर्कस, सर्कस बना गया, ठीक है। इसी तरह इसमें, इसमें देखो यहाँ आगे खाली जगह दी, फिर बाद में ट ह ल, तो यहाँ पे क्या होगा? ये दोनों में से कोई भी एक वर्ड चुनकर, एक लेटर चुनकर आपको यहाँ पे शब्द बनाना है। तो क्या आया? कटहल, है ना। फिर बाद में आएगा पनघट, तो यहाँ पे पनघट में बीच वाले में फिल इन द ब्लैंक्स था, तो क्या आएगा? यहाँ पे आया न, इसमें से आपको चुनकर यहाँ पे रख के शब्द बनाना है, तो पनघट, ठीक है। फिर बाद में आएगा कसरत, तो यहाँ पे दो ऑप्शंस, दो लेटर्स ऑप्शन में दिए हुए हैं, तो आपको चूज़ करके यहाँ पे लिखना है। तो कसरत क्या आया? कसरत का वर्ड बन गया, ठीक है। इस तरह से आपको खाली जगह दी होगी, ऑप्शन दिए होंगे, चूज़ करके यहाँ पे आपको वर्ड बनाना है। तो म छ ली, यहाँ पे च ने को हमने यहाँ पे रखा तो क्या हुआ? मछली बन गया, ठीक है ना। तो ऐसे इस तरह से आपको खाली जगह दी होंगी और उस स्थानों में आपको इकट्ठा करके शब्द बनाना है इसमें से चूज़ करके, ठीक है, ओके। फिर बाद में आएंगे सुंदर लेख में लिखिए, ठीक है। सुंदर लेख में लिखना मतलब आप ये जो वर्ड्स आपको दिए होंगे यहाँ पे उसको अच्छे सुंदर अक्षर में सेम टू सेम यहाँ पे लिखना है, तो उससे आपके अक्षर भी अच्छे बनेंगे और आपके हैंडराइटिंग भी अच्छे निकलेंगे, ठीक है। तो ये आपको सेम टू सेम यहाँ पे सुंदर अक्षर में लिखने हैं, ठीक है, गुड। फिर आएगा चित्र देखकर वाक्य को पूरे करो, ठीक है। चित्र दिए होंगे ऐसे ऐसे पूरे चित्र दिए होंगे और उसको आपको उसके नेम्स लिखने हैं। जैसे कि ये क्या, कौन सा चित्र है, कौन सा चित्र है? ब त क, ओके। ऐसे आपको चित्र के नाम लिखने हैं। फिर ये क्या है?
क, ल, म, ठीक है। फिर ये क्या है? मछली। इस तरह से आपको चित्र के नाम लिखने हैं। फिर ये क्या है? से, ब, ठीक है। फिर ये बॉल, फिर ये अ, ना, न, स, ठीक है। तो ऐसे आपको चित्र दिए होंगे और आपको उसके नेम्स लिखने हैं। तो ये हो गया आपका चित्र देखिए व्याख्या को पूरा करो, ठीक है। इसी तरह आपके पूरे ऐसे आपको लास्ट ईयर में आपको पूरा रिवीजन मैंने करवाया था, तो अभी भी आपको ये पूरा रिवीजन आपने वापस एक बार आप कीजिएगा। और इसी तरह इसमें हिंदी में और जैसे कि शब्द के, शब्द को बनाकर सेंटेंस बनाना, ऐसे सब रिवीजन में आएगा। सो आपको।